समाजवादी पार्टी के संरक्षक पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव अपनी खराब सेहत के चलते मेदांता अस्पताल में भर्ती हैं। हर एक राजनीति दल का नेता मुलायम सिंह यादव की लंबी उम्र की कामना कर रहा है। इस समय हम मुलायम सिंह यादव के आवास के सामने मौजूद हैं। हालांकि यहां पर सन्नाटा नजर आ रहा है, क्योंकि जिस समय से कह सकते हैं कि मुलायम सिंह यादव को आईसीयू में भर्ती किया गया है, तमाम उनके जो समर्थक हैं वो अस्पताल पहुंच रहे हैं उनका हालचाल जानने के लिए। जब मुलायम सिंह यादव यहां पर मौजूद रहते थे तो यहां पर उनके समर्थकों का तांता लगा रहता था। और आज जिस तरीके से देखिए राजनीति में एक सुखद तस्वीरें सामने आ रही हैं, जिसमें चाहे डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक हो, मनोहर लाल खट्टर हो, नीतीश प्रसाद हो, लालू यादव हो, ये लोग खुद अस्पताल पहुंच रहे हैं मुलायम सिंह यादव का हालचाल लेने के लिए। तमाम जगहों पर मुलायम सिंह यादव की लंबी सेहत के लिए हवन किया जा रहा है, यज्ञ किया जा रहा है और हर कोई चाहता है कि मुलायम सिंह यादव जल्द से जल्द स्वस्थ हो सके। जब से लोगों को पता चला है कि मुलायम सिंह यादव की किडनी में इन्फेक्शन है, उनके समर्थकों ने अपनी किडनी तक उनको दान देने की मांग करी है। हालांकि तमाम तरीके की बातें सामने आ रही हैं कि मुलायम सिंह यादव की जो सेहत है वो स्थिर है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अखिलेश यादव से भी इसको लेकर बात करी है। तमाम हजारों समर्थकों का कहना यह है कि मुलायम सिंह यादव जल्द से जल्द अपने घर वापस आ जाएं। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट दुर्गेश के साथ संदीप खेर, सब भारत समाचार।